गुरुजी, ग्रहन का आणर बोजें को अधिक दता से लिए ग्रहन की विशे में हमारे हिंदू, धरम ग्रंथों में, हिंदू ग्रेद ग्रंथों में जितनी में चर्चा हुई है, विश्म में किसी अन्य ग्रंथ में या किसी अन्य धरम या किसी अन्य सब्धिता में इस प्र चाल प्रहर वीट रहर में धुक्त करने वाले मुशिय। जितना भोजन खाता है उतने वर्षों तक उसे अरंतुब नामत नर्थ में निवास करना पड़ता है उसके बाद वह पेड़ के रोग से लित होकर ताना और दातों से रहित होकर जीवन व्यकीद करता है और विज्यानिक परिछणों के आदार पर भी यह सिद्ध हो चुका है कि सूर एवमचंद ग्रहन के समय पढ़ने वाली अल्ट्रा वॉयलेफ पेड़ने भोजन को विशैला बना देती है इसलिए गहर काल में या गहर काल से पहले पकी गुजन को हमारे धरम गल्मतों में खाने के लिए मना किया गया है